वेलकम टो गुरिविंदर पीटी चैनल के 65 तो भी प्लास स्कोर असी प्राप्त कर साकते हैं बहुत सारे बिच्चे मेंनों लाइव क्लासेज दे वेचे दाने मैसजेज कर दे ने जड़े बिच्चे मेंनों चीजनों केंदे है भी सब तो important चीज हा भी असी थोड़े लाइव देंट कर लेने हैं जड़े बिच्चे मेंनों चीज हा भी होन जड़ियां साइट सने वो साइट कोई तेन हजार दिया कोई दो हजार दिया कोई तेरां साइट साइट नों अफोर्ड नहीं कर पांदेगे तो उसी एक लाइव दे वेचे इतना चीजां दास दो यसी प्रेक्टिस भी कर पाई है तो मटेरियल इतना दावे भी सानों एकजां चे सेवन बैंड स्कोर तो भी प्लस स्कोर दवादे तो आज जड़े लाइव दे जो टाइम टेबल नों शेर करें जा रहे हैं ये टाइम टेबल बहुत जादा इंपोर्टेंट हा बहुत जादा इ एकजां तो डिजार स्कोरिंग जड़ी या वो प्राप्त करोंगे वड़े टाइम टेबल नों प्रोपरली फोकस करके फिर तुसी यूज करना देन थोड़ी स्कोरिंग एकजां देवे चो बेस्ट आ सागदी या यूज के में करना की मेठोड्स होने चाहें दिया जो केड़े टॉपिंग हों केड़े विएकल एक्स्क्लेइन कर देपे या जड़े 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 चीजा दासदा चलना प्रोपरली आप दा टाइम टेबल दनाल दिनाल नोट कर दे चल्ले हो जिनना जिनना बच्चा ने डिजार स्कोरिंग एकजाम दे विच्छो लेके हांदी आप स्टाड कर दे अफिर टॉपिक गुड आफ्टोन जी गुड आफ्टोनूँ बई गुड आफ्टोनूँ तो ओल जल्दी-जल्दी सारे ने एड़ो जो लाइफ देनाल गालबाध फिर इंपॉर्डेण टॉपिक ते आप स्टाड करें हो तो पेला जड़े बच चैने सब्सक्राइब नहीं कीता, तो गुर्विंदर पीटी ते चल्लो, जल्दी यल्दी सब्सक्राइब करलो, सारी या निया, ते important topic लेखे लो पर offline timetable, offline timetable होगा है, ते online यह या offline timetable है, जो कर बैठके तुसी practice कर साकते है, सब तो पहले चीज़ नोट करो, speaking दिखल कर द मी ना होगया, दो मी ने होगया, चाहे सालाजी होगा कम, ठीक है, जहां तुसी जमा बेगंदर हो, ठीक है, फिर तुसी recentry plus two कीती है, सब तो पहले नमबर ते तुसी early morning, अहोने morning अला काम ही है, early morning, all day time, एक book read करनी है, newspaper नहीं करना, कुछ नहीं करनी, difficulties, एक book read करनी है, book होव जिन नहीं हैगी, ता कोई novel article read करनी हो, specially market तो जाके book लेक्योंगे, लोड नेगी, थो नो Google ते बहुत सरी बुक्स मेल जानी है, थो नो YouTube ते बहुत सरी बुक्स मेल जानी है, जिन novel article नो read करना चाहन नहीं हो, for example, YouTube ते channel है, English 5 days, वो channel ते जाके बहुत novel articles पे है, जाके वो videos दे speaking दे बहुत इननी के जादा improvement कर वाँदी है ना, पर कई बच्चे मेल चीज नो पहुच लेंदे है, पढ़न दे की फैदा, कि पढ़न दे नाल सानू words साथे read load वदिया हो जाने कि पढ़न दे कुछ को फैदा दसल लगा, सब तो पहला कई बच्चे कहन दे ना भी सर असी व सुंधी पहिया, इदना तुसी बुक नो बोल के पढ़ना, loudly, मूँ दे वचे बुक नो read नहीं करना, बोल के कटो कटे कर टार्गेट देना पिया अद्दा केंटा, 30 मिनिट से बुक नो तुसी read करना, जे अद्दा केंटा तुसी बुक नो read करूंगे, 100% ओ चीज एक हफते सेवन डेज दे अंदर तुनो दास दो की भी थोड़ा लेवल किते जानदा पिया, अगली सब तो main and important चीज आद दूसरी, तुसी listen करना regular basis ते, daily basis ते, ओ टाइम होगा evening, read करना early morning, जो तुसी listen करना, ओ टाइम होना चाहिए था night time, for example, मैं पहल लगा, मैं sound लगा, उस तो ठीक है, वीडियो चल्दी चल्दी, for example, होते काफी चीज़ा हों दियाने, मैं तुन्हों समझे स्क्रीन ते शोवी कर देना, ठीक है, कई बच्चे चीज दे वच्छो English 5 Days आले channel थोड़े जे पजल हो जानेगे, ते मैं तुन्हों समझे स्क्रीन ते शोवी कर देना, ठीक है चीज उन्हों समझे दे वच्चे भी सानी रोगी, चैनल आओगा English 5 Days इदना करके, English 5 Days जम्हें अपपर आया, ते जितो चैनल तुसी नीचे स्क्रोल करोंगे, इदना थोड़े सामने या novel आर्टिकल, आ सारे novel आर्टिकल ही ने, इस सारे novel आर्टिकल इदना थोड़े सामने आपने मुरे ना इदना बने आ जोगा, आपने मुरे आज इस इदना बनी आ जोगी, आज इस बनी आ जोगी, होन जेता तुसी एदे वैच्च वाइस नो करना, ठीक है, वाज कर लो, इनू लिसन कर लो, इन लिसन कर लो, इन लिसन कर लो, इन लिसन कर लो, इन लिसन कर लो, 15 वह मेंट दी जा अध्डे किंट दी इडी की हुं धी हुं धी या जी तूस्ही वैशे ऋनू रीड करना को थीक है रीड लोड देसे है अर्ली मॉर्णिंग क्या फिर वाजबंद कर लो वाज़ कटा लो ए दी वाज कट आके इन्हों वैसे तुसी आण कर लो तेन्हों चल ली यांदो फ़र एक्जम्पल फिर उन्हों रीड करो ये दो मेथड दसे या खेक है इवनिंग टाइम लिसन करो बहुत ज़ादा ज़रूरी है अर्ली मौर्निंग रीड करो लिसन करन्दा फैदा है या ज़र आपा नाइट आम है चीजनों लिसन कर दे है लिसन करन्दा सब तो जदी इंपोर्टन चीज़ है ज़र बच्चे केंदे ने भी असी बोल दे है साड़े वर्ड से ग्रीन नी हुंदे साठी प्रनाउंस सेशन खराब है असी ज़र बच्चे कर दे है असी ज़र आप चीज़ ते फोकप पढ़ांगे उनने जादा सी वर्ड से प्रनाउंस करना सिखाँ के साठी वर्ड ग्रीन हुंदे पढ़े नाल कदे वर्ड ग्रीन नी हुंदे ए चीज़नों ती आंच रख्यो ज़र पढ़ दे है ना पढ़न दा मतलब हुंदा भी गौन्फिडेंस लेवल नो बदा देंदी या वर्ड्स ना फमिलीर करवा देंदी या और जे मैं फॉर एक्जांपल हैगा कैनेडा आपा कैनेडा बोल दे है मैंनो संपता आनी मैं के तो सोने आनी भी कैनेडा कैन दे या जिननीवरी मैं पढ़ूँगा मैं कनेडा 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 ही पढ़ूँगा जे मैं के तो सुनूँगा भी कनेडा नी कैनेडा फिर ओविसली मैं वो चीजनों रीड भी करूँगा ता सही रीड करूँगा जदो तुसी आवदी किसी चीज़नों सही परनाउंस करना, लिसन करना थोड़ी पहली प्रियोरिटी होवे, अरली मॉर्निंग रीड करो, इवनिंग टाइम जड़ावा ओ तुसी चीज़नों लिसन करो, आज चीज में तुनों प्रमोट करदा पया, फून हरेक को लेया, यू और सेकेंड चीज तुनों स्पीकिंगास तरसल लगा, जेडे बच्चे होन थोड़ी जी इंप्रोमेट करना चाहूंदे या, होन इंगलिश जेडे हैंगे या, फॉर एक्जांपल, ए तो लेके Z तक 26 अल्फाबेट सुनदे या, जिनना दे अंदर 44 साउंड होंदे या, सा होना ही, पर 44 साउंड ़ोगा, ए तो लेके Z तक उनना अल्फाबेट से अंदर, जेडे बच्चे वर्ट्स नू गल्थ परणाूंस कर दे या, उनना बच्चा नू इनना 44 साउंड से ना फमिलिए होना ही पोगा, फॉर फॉर साउंड दी प्रैक्टईस हो सी कितो कर सागद ह यूट्यूब ते जाके फिल करना मां English 44 sounds with examples English 44 sounds with examples time लगूगा छेती छेती चीजां समझे नहीं आणिगा पर जे तुसी एनन 44 sounds नो समझे लिया एक गरंटी आज मैं दिनना जे speaking थोड़ी 9 तो कट रहे है जी तो फेर गल करे हूँ मैं 80 दी भी नहीं गल करता गल मैं 90 दी करूँगा विकोस जन्ने तुसी class से बच्चे होंगे चलो मैं इथे कैसे दी disrespect नहीं करतागा चलो तुसी सारे अबदे बदिया पढ़ती होंगे बट मैंनों ए चीज दी surety या तुनों 44 sounds दी knowledge नहीं उन्हीं भी 44 sounds देखेड़े या 44 sounds जड़े या जब या तुनों CHD example दती या ए चीजा बारे जिननी knowledge रखोंगे ए knowledge ही तुनों थोड़ी speaking दे अग्गे लेगे जाओगे ठीका ए चीजनों त्यान चरख्यो बुक पड़ो, लिसन करो, 44 sounds दे वर्क करो ते speaking नहीं इंप्रूव करो इस speaking दी चीजा त्यान दियो ते 5 golden rules speaking दे दसल लगना इनूं फोकस कर लो ते next फिर आपा writing दे मूव कर दिया पहले चीजा speaking दी कदे आस्ते भी fast ना जाओ कदे आस्ते भी fast fast थे slow इस speaking दो में चीजा गलता एक moderate speed चाहिए भी मैं normal एक normal वे ना भूलता हम प्या मैं तेज पड़ाँ, मैं हॉली पड़ाँ ओ दो में चीजा गलता speaking दे भी चो moderate speed तुसी रखनी या भी ना तेज चीज गिनी जावे ना हॉली चीज गिनी जावे और तुसी में गल करदे नो देखिया भी मैं केरीड रोंदे वेच गल करदा और जै मैं किसे चीज नो speak करा for example, read lord नो speak करा आही tone मेरी होनी चाहिए अब कैमें दी tone होगी the insults and criticism were not unexpected what was surprising was people's enthusiasm about the competition thousands have participated in the discussion ना तेजा ना सलो आते ना सा चड़दा प्या नालदी नाली तोड़ना गल्ला करी या आ चीज हुंदी या ना सा नी चड़दा फ्लो नो maintain राख दी या ए फ्लो तोड़ा होना चाहिदा वा तो फ्लेंसी किसे दी copy ना करया करू ए जी भी चीज नो त्या आंच रखियो अगली सब्तों इंपोर्टेंट चीज हा सेकेंड रूलाइड़ा स्पीकिन दा पॉज़ेज होना थोड़े जो बहुत क्लास जो बच्चे पॉज नी लेंदे और कई बच्चे रीडलोड नो पदे के में बढ़नेंगे कई बच्चे समय दे या बिना रुके सारा बोलता इकको साज ही सारा बोलता मैं दे कदे रुके आई नी मैं दे कदे स्टक ही नी होया मेरे नंबर पूरे याउनगे कदे विद्धा नहीं हुंदा तुसी कोई फुल स्टॉप आ रहेया पॉज लेना जे थोड़े के कोई कोमा आ रहेया पॉज लेलो ठीक है जे कोमा या फुल स्टॉप नहीं है गा थोड़े रीड लोड़ दे वैच जे कोई डिफिकल्ट वर्ड आ होंदा प्या तुसी उत्ते भी पॉज लेसा गदे या कोई कोनेक्टर आ रहेया बहा एंड मोर अवर बट फ़दर मुर कोनेक्टर थे भी पॉज लेसा कादे हैं पॉज द नाल अपनी फिलेंस सी मेंटेन रहें दिया पॉज द अपने फिलो नो तेज नहीं जान दिन दे यह जीजां सारे बच्चे नो समझ नहीं चाहिए दिया ते इनना चीजांनों फॉज़ो करना चाहिए था 100% यह चीजां थोड़ी स्कोरिंग नो इंप्रूव करने वे जो बहुत जादा हलप कर दिया ते इनना चीजां थे वरक भी क्लास देविट सारे बच्चे नो करना चाहिए दावा थर्ड रूल स्पीकिंग था confidence confidence चीज की हुँ दिया confidence नो तुसे stress भी गया सागते हो जब होन तुसी कई बच्चे ड़े एप युनी दे रेक्टिस करते हो नगे उन्दनी चीज नोट कीती होगी एप युनी अपनी स्कोरिंग दे वच चीज एड़ गीती हा stress and speed तुसी ज़े नोट कीता होए एप युनी एक मेंचिन करती है न चीज stress and speed होनो stress and speed की चीज हा stress and speed दा की रोल आ अपनी speaking दे वच जो stress and speed चीज हुन दी हा जब हो फॉर एक्जम्पल कई बच्चे बोल दे या speaking नोट परफॉर्म करते पे या सही भी परफॉर्म करी यानेगे पर लोग जे confidence ना करनेगे डर के जे परफॉर्म करनेगे जिनना नर्वस होगे परफॉर्म करनेगे उननी speaking तो अनो score काट दा होगी एक जांपल दा मा और एल्स दा जदो आपा speaking दा दनने या एल्स दी speaking दनने आपा अपने के examiner पे था एल्स दी speaking दे वचे देख दे या आपा मदे examiner वाली देख दे पे फेसल इंदर अदर ता नहीं देख दे पे निवी पाके दा नहीं बैठे इनना चीजा तो अपने confidence level जज कर दे हो PT दे बच ठोड़ा confidence level के थो जज कर दे या PT दे बच दा PCA के बैठके exam दनने पे हो थोड़ी वाज तो थोड़ी वाइस तो तो सी बोल दे के में पे हो perform के में कर दे पे来 जड़े वे नाल तो सी perform कर दे पे या जवें तो शी speak कर दे पे या सर्फ उनना चीजान तो judge कर दे तो marks दन दे या जननी थोड़ी philosophy maintainciendo रोगी इनना चीज़ां दे नाल तुसी उनना चीज़ां नो इंप्रूव कर सागती हूँ कोशिशे कर रहा करो कोई चीज़ आओ दी या कोई चीज़ नहीं आओ दी अगर डिफरेंट में थाड़ा और मैं कोई से चीज़ नो प्रफॉर्म करदा है मैंनो रीड लॉड आ रहा है मैंनो रीड लॉड नहीं आ रहा है एक डिफरेंट में थाड़ा पर कॉन्फिटेंसल लेवल आवदा पीकते रखो एक तीसरा रूला तो हर एक बच्चे नो समझ जोनी चाहिए यह चीज़ दी फ दवारा सही करन दी कोशिश नी करनी इगनोर करो अगे जाओ 90% स्टुडेंट्स तो जो एक वड गल्त प्रनाउंस हो जानदा गल्त बोल्ला जानदा उन्हों सही करन दे पेच्चे पह जान देया सही करन दी कोशिश कर दिया वड नो सही करन दी कोशिश नी करनी उन्हानने स्पेशली चीज़नों क्या, भी रीकॉरेक्ट जे तुसी करोंगे, कोई वड़ गल्त बोला है, जो दवारा पड़न दी कोशिश करोंगे, वो तो वड़ी गल्ती या, ए चीज़नों सारी स्पीकिंग देवाच चत्या आंचरा करने, फिफ्त रूल, फिफ्त रूल है गा दा, 100-90% is important, 100-90% is important, एक ही चीज़ा, मीनिंग है दा, भी जे करोंगे, तुसी सारे ने सुने ही होगा, जे रीडलाड देवाच आप एक को दो वड़ स्किप भी कर दने है, ताम भी अपने स्कूर आ जान दे है, हर एक बचे नों चीज़ दा पातोंगे, भी रीडलाड चीज़ अपने स्किप कर सागती है, पीर से न अपने के अंदा भाग, जे तुसी कैसे भी चीज़ देवाच, फॉर एक्जांपल, जे तुसी रीडलाड नों पढ़ देवाच, रीडलाड नों पढ़ दे टाइम, तुसी 10%, 10% थोड़े तो कोई मिस्टेक होगी, 10% तुसी कोई अगे वादू, यह फाइफ रूहों सा, यह सारी स्पीकिंग का त्यान देओ, 100% स्पीकिंग देवाच, डिजार स्कोट तुसी एक इजाम देवाच लेके जाओंगे, तो इनना चीज़ा नों फॉलो करना, यह तो स्पीकिंग दी प्रेक्टिस करनी तुसी स्टार्ट करनी अगली चीज़ते हैं थोड़ी राइटिंग अल, थोड़ा फोकस कर लो, हम थोड़ा त्यान देदो राइटिंग के, जन्ने बच्चे लाइव देखते परियों, जल्दी जल्दी लाइक लाइब बटनों प्रेस कर लो, 100 लाइक्स दा टार्गेड चल दे लाइव ते लाइ जन्ने तुसी कमेंट सेक्षिन देवेच मैसरी कर दे परियों, सारे यानि, थोड़े कले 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 दा कमेंट पढ़के जाओंगे, तुसी बेफेकर हो जो, बट थोड़ा टाइम वेट कार लो, जोड़ी चीज़ते समझाना परियों, उन्होंनों कॉपी तर नोट कर लो, कि जादा इंपॉर्टेंट हा, बार जेड़े तुसी कमेंटा देवेच मैसरी कर दे परियों, सारे चीज़ां थोड़ी हमें सुनके जाओंगा, रप्लाइ थोड़े देगे जाओंगा, ठीक है जी, दोस्तों पहला जन्ने बच्चे लाइफ देखते परियों, जल्दी जल्द फॉलो कर देपे हैं, सादनु सादे टीचर के यंदे बैन हो गया, सादनु सादे टीचर के यंदे टेंप्लेट वर्क कर दा, ये टेंप्लेट नहीं वर्क कर दा, ताहे उस पीगिंग दे टेंप्लेट अचाहे राइटिंग दिया, चाहे लिसनिंग दा, कोई भी टेंप्ल पाट है, डिस्क्राइमेज, रीटा लेक्चर, थोड़ा ऐसे, थोड़ा लिस्निंग दी समरी, उन्ना देवेचे, content जादा important है, for example, writing the essay 15 marks दा, 15 नमबर दा writing the essay है, जिस देवेचे सिर्फ और सिर्फ 3 marks दा content है, ते 12 marks दा थोड़ा pattern है, template है, जो तुसी लेख देए, उन्ना दे according, जो 3 marks दे content देवेचे, तो उसी 0 लेके उन्ने पर है, तो overall scoring भी थोड़ी 0 है, तो उन्नों कोई number नहीं होनाँगा, आ फंड़ा भा, जेड़े बच्चे केंदा, template वर्क कीता, के नहीं कीता, content दे त्यान दो, template दे त्यान ना दो, मेरी class दे जिनने भी student पढ़ देया, जा म की template दे, अब दा time ना waste करो, template दो वर्वर यादे कर, क्या कर ला, ओं कर ला, सिर्फ आफ दे content दे त्यान दो, जो blanks is on यह थोड़े ऐसे, यो blanks दे वेचे, content अच्छा के में फिल करिए, मैं एक writing दे especially video पाऊंगा, content के में फिल करना मा, वो चीजा दे तुसी त्यान देना हो यह चीज पे focus करो, ठीक है जी, अगली चीजा, राइटिंग दे वेचे सब तो ज़ादा important थोड़ी रोगी typing speed, जेकर तुसी राइटिंग दे वेचे proof reading नहीं कर दे पे, तब proof reading तो बिना, राइटिंग थोड़ी का दे वधिया नहीं हो सागती, यह चीज नो त्यांच रख और जेड़े बैचे कहें दे अभी साधे typing speed, साधे कुल ता mobile है, ऐसे के मैं typing speed बनाईगे, market तो जाके आँ keyboard ले आओ, keyboard बात बात उनो 200 मेल जाना, 1500 मेल जाना, keyboard ले आओ, keyboard ते कोई थोड़े को नहीं है, कोई laptop निया, को computer नहीं है, वैसे keyboard रखो, keyboard राखे वैसे आफ दी practice कार मेरे को computer है, मैं फेरी typing सिखूँगा, यह थोड़े को keyboard भी यह कला, 200 अरपे दा, तुसी तावी जे कर साकते हो, तक 100% exam ते desire scoring लेके आ साकते हो, flow, speed, आभी चीज अपनी बना साकती है, यह जिजनो त्यान चे रखो, ज़रूरी ते 10-10 यार लाके आपा flow, अवधी typing speed इंप्ल कर लेगे, तो साटे को ले कटा-कटा 5 minutes जे डे या, वो proof reading आसते रहा जान, proof reading आसते 5 minutes थोड़े आसते compulsory या, जिसनो एक बार, दो बार, तैन बार तुसी read कर साकते हो, तो time ही अग्ये जाके थोड़े आसते फैदे मन्द होगा, because exam ते जो keyboard सोन के न, वो काफी होना थी बु proof reading होते compulsory हों दिया, 15 minutes दे वेच ऐसे गावर करो, कि नाल दी नाल जड़ा वात तुसी, 5 minutes आप दे अपनो proof reading आसते दो, writing जे सिरफ इन नहीं थी आंदे न, पोर जादा writing दे वेच फोकस करना दी लोड़नी या, third part थोड़ा ओंदा प्यावा reading, दे वेचो बहुत सारे बच् 99% आपनों स्कूरिंग दा कदे है नहीं गी ते नाहीं कदे इंप्रूव कर सागदे या, तैन्द चीज आ reading नो इंप्रूव करना से दसल लगा मा इन आते फोकस कर लियो, first चीज तो हो ही novel आटिकल, जो तो नो दसते है, वो five days English आले, वो novel आटिकल ही या, ठीक है, तुसी य नो समझो, understand करो, story या हो नहीं गी या, वियो की story दे गल कर दे पर या, केड़ी चीज दे एक्स्प्लेन कर दे पर या, starting तो लेके last तक, वो सारी story नो तुसी understand करना मा, वो novel आटिकल ही थोड़ी reading दे, understanding नो बढ़ान गी, second चीज तुसी त्यान देना, वो vocab दे, vocab जरी थे, मैं जल्दी एक vocab दी, वीडियो भी थोड़ना शेर करूंगा, important vocab दी, वोत्य त्यान दे दियो, vocab की हुन दिया words दे meaning, आ वर्दा meaning की या, आ वर्दा meaning की या, vocab बहुत ज़ादा important हा, third चीज हुन दियाने, collocations, collocations हुन दो वड़, कठे जड़ है को तुझे तो बेना र पर कोई भी चीज तो रीडिंग क्लियर नहीं करवा सागती, इना तिना चीजां दे फोकस देना, त्यान देना, शुरू करतो, रीडिंग नू इंप्रूफ करना स्ते, offline material हा, best material हा, exam दे विचे score दो मौना स्ते, last चीज लिसनिंग, लिसनिंग दे विचे दो चीजा में थो सेकें चीज अपनी लिसनिंग पावर, जेकर अपनू प्रॉपरली लिसनिंग पावर अपनी विचे, असी प्रॉपरली सौंदेनी, समझ देनी, तामी साथी score नहीं है कि, सेकें चीज जे साथी spelling विचे, तामी लिसनिंग चे साथी score नहीं है कि, दो माच चीजां दे विचे तोनो strong होना पोगा फर्स्ट चीज़ा तोनो अब दी listening power दे वैच्छ सेकेंड चीज़ा तोनो अब दी spelling दे वैच्छ फाइफ टाइपस दे spelling तोनो दसल लगा इनना फाइफ टाइपस दे spelling दे प्रेक्टिस कार ले हो 100% listening to your desires को रहा फर्स्ट चीज़ा ओन्दी जनवरी फर्वरी जनने भी तोनो याद होने चाहिए दे आ सेकेंड चीज़ा संड़े मटे जनने याद होने चाहिए दे आ थर्ड चीज़ा subject name subject names की होन दे आ जहेंगे for example mathematics, biology, psychology जनने भी subject names हा इस सारे थो नो यादोंने चाहे देया फूर्थ चीज़ा country names जड़े पने country names आ इंडिया, कैनेडा, चाइना, पाकिस्तान जड़े यादोंने चाहे देया फिफ्थ चीज़ा थी common names common names हो देया daily basis ते regular basis ते use होना ले नाम जवे daily basis ते government, pollution majority, security, enthusiasm जो डेली बेसिस ते words सी use होंना थी, यह पांचे टाइपस दे स्पलिंग कर लो, बहुत दे स्पलिंग जान दी लोड़नी, यह फाइफ टाइपस दे स्पलिंग ही थो लिस्निंग दे वैचे clear करवा साक दिया, ठीक है, यह फाइफ टाइपस दे स्पलिंग बहुत जादा important है, ते लिस्निंग पावर ने इंप्रूव करना असते चीज़ हों दिया TED Talks TED Talks ते स्पलिंग पोल देना YouTube ते सर्च कार ले हो T-E-D T-E-D Space T-A-L-K T-E-D Space T-A-L-K TED Talks TED Talks एक लेक्चर गोरे स्टेई ते खड़ों के दंदे पे हों दिया इनना के ज़्यादा एक्सेंट होते इंप्रूव करवां दे या जड़े बच्चेंट एक्सेंट दे लिस्निंग पावर दी प्राबलमा सर्फ TED Talks एंप्रूव करवा सागदियाने इनना दो चीज़ां दे त्या आंदियो थर्ड जीज पच्चा दी कन्फीज़ना लिस्निंग दे वैच्छा सपलिंग के ड़े करीगी होंद बेहेविर यू आला आ गया बेहेवियर विदाउट यू आला गया कल्दर यू दा आला गया, कल्दर विदा यू आला गया mostly बच्चान दी confusion ना सवर KEDA spelling आसी यूज़ कार सागदिया होणे दो वक्रियां वक्रे चीज़ आने है एक ता British एक American ये दो वक्रे वक्रे spelling का कुछ students दा करना भी आप ब्रिटिश यूज़ कारने है कुछ students दा करना असी American यूज़ कारने है वो भी सही है जे behavior without you भी पादने है वो भी सही है दो में चीज़ां गल्त नहीं है गिया ये जीज़नों त्यांच रख ले और एक्जाम दे वच्छो दो में चीज़ां चाकी है जणगे फॉर एक्जांपल अमेरिका दे वच्छ भी PR मेल जानती है जे तुसी आप टीटी दे एक्जाम देनने पाई हो जे तुसी एगल्यांड दे वैच्छों, उक्टे दे वैच्छों फिर भी तुसी टीटी दे पियार ले सागा दी हो इतना हो जानता है पट official exam ते सारे spellings ने असेट कीता जानता बिहेविर यू ना लख दे पहिए तुसी बिहेविर नू बिदावट यू लख दे पहिए दोना चीजान सही या, दोना चीजान दे वेचे मार्कस तो अड़े काटनी कारनेगे इनना चीजान दे फोकस करो, इनना चीजान दे आण रखो डेफिनली थोटे स्कोर जड़े ओ लिसनिंग दे वेच अच्छे होंगे और आज ये चीजान दोना दसी या दे, फोकस इनना चीजान दे कारलो फोकस इनना टाइम टेबल्स दे कारलो इनना रेगुलर बेसिस दे, डेली रूटीन दे वेच चीजान दो एड कारलो सरफ और सरफ दिना दे वेच सरफ दिना दे वेच तुसी आफ़ दे डिजार स्कोरिंग लेके आसागदे हो मन्थ तो उपर नहीं तुसी जाँदे एक मन्थ दे अंदर-ंदर, 30 days दे अंदर-ंदर तुसी आफ़ दे स्कोर लेके आ सागदे हो बच्चेके अंधा भी सर सरफ थर्टी डेस दे वेच तुसी कहने स्कोर दबादाओंगे तुसी की करवाने हो आज चीजां करवाने हो असी सरफ साइट देते अन्यमर्व होंदे असी बच्छा नों के नहीं भी आ चीजां तुसी करो इनना चीजा नोंसी प्रमोट कर देयां जिनना चीजां बच्चा नों बच्च्छ 보नेंस स्थोस्चें नहीं मता होंगी ज़िए वीडियो वधिया लगी तो जल्दी जल्दी लाइक ले बटन नो प्रेस कर दो जन्ने बच्चे लाइव देख दे पई हूँ लाइकस दी गिंती भी बराबर होनी चाही दी या जल्दी जल्दी लाइक के ले बड़न उम्रास कर दो सारे हाने ज़े कोई भी कोईशन है तो अटा ज़े ओल्डेन क्लासिस दे रगाड़िंग काफी बच्चे मैसरी कर दिया मैं उपर चैट दे वैच नंबर पाया वटसब दा तो से उपर मैसरी करके अपने कोईशन क्लियर कर साकते हूँ अल्डेन क्लासिस दे रगाड़िंग कोई भी डाउट सेट है वो क्लियर कर साकते हूँ सर एप यूनिते 65 आ जान दे हा कि मैं एक्जाम दे देवा एड़ एभी चीज ते आंचरा कलो भी जड़े बचे कहते हैं ना भी साठे एप यून दे माकस आ जान दे है ते की साठे एकजाम दे बज़ श्कोरा आ जाने के यर एप यूनि एक उर चीज आ एकजाम एक रील और चीज आ मैं कैसे होर के लिए एप यूनि नी नी जिटिए भी A, B, C, D, साइट है ना किसे नो एकजाम ना compare करके ना देखिया करो एकजाम होर चीज़ है, real exam होर चीज़ है ठीक है ना जिट उसी दिनने पर एकजाम mock test दे वैच्छा ते real exam दिनने पर उदो में जिज़ा different है scoring नो compare ना करो जिट उसी scoring देखनी है भी साटा exam दा level है गया कि नहीं है अपनी teacher बच्छो भी साटा level है या नहीं है अब दी side तो scoring दो judge ना करो सर स्कोर नहीं है, होन मैंनो की करना चाहिदा हुआ सर प्लीज जासदो, बहुत demotivate होई है देखो एक चीज़ा, जिट उड़े score नहीं आएगे है तोसी सब तो पहलाव दे weak point दे वर्क करो कई बच्चे कहने स्वाड़ी दूज़्य पेपर देता सब तो स्कोर रिपीट होगे, फलाना फलाना बहुत चीज़ा तोसी होड़े score आए नहीं सब तो पहलाव दे weak point दबो वी केड़े करके मेरे score नहीं है केड़ा part मेने exam चे difficult लगा साथा कुछ हो फिर उन्हों आप दे strong चीज़ा बनाओ उते जादा work करो, definitely थोड़े अगली वरी exam के लिए रूगा dictation नो केमें प्रोव कर सागत है आप ये नी तो prediction कर लो 100% exam चे रिपीट हो नहीं है स्टार्टिंग तो कर दें कोई गल नहीं इंप्रोव हो जाणके थोड़े भी हौली हौली आपधी practice continue रखो methods त्यान चे रखो practice तोड़ी हो जोगी सब वल ने strategy मैंना वल ने strategy भी कदे promote नहीं करता मैं तोनों कदे नहीं कहूंगा जिनने तुसी मेंनों follow करना ले हूँ जिनने तुसी मेरे according study करते हूँ ठीक है मैं तोनों कदे नहीं कहना तुसी वल ने strategy यूज़ करो ना था मैं कदे आप दे किसे भी student दों करवाई है वल ने strategy यूज़ बहुत जादा रिस्क का 50-50% स्गो रहा ते रिस्की कम करना नहीं चाहिए था फॉर एक्ज़ंपल 15-16 यार एमे नहीं आ जादा ठीक है तोसी 15-16 यार यार बेपर पर नहीं रिस्क लाएके नहीं ना करू UKVA थे वीडियो जल्दी बना दना है वैसे UKVA PT Academic सेम ही हा जी कोई जाद है ना चीज़ना दे विच डिफरेंस नहीं है रियाउडर थे भी जल्दी वह प्रवाइड कर दना है जल्दी एक थोड़ना वीडियो शेर कर दना है वह क्याब दरी दी भी तो से अपने टीचर्स नो पुछो भी इसी एक जाम देन दा लेवल है या नहीं है दन थो नो चीज़ना पता लगोगा सो एसी आज़दा लाइफ होप सो थो नो वदिया लगया होगा काफी इंफोमेटिव चीज़ां टाइम टेबल तो नो वदिया लगया होगा तो अमीद करदा हमां एट टाइम टेबल थोड़ा वदिया थोड़ी रिक्वेर्मेंट दो कम्प्ली कम्प्लीड करवादूगा तो डेजार स्कोरिंग थोड़ी एक जाम चोद वादूगा जड़े-जड़े बच्चे वचारे का रिबेट के पढ़ना चाहूं दिया ने फीसा फोड कर देगे दब के उन्हों दोस में तरह उन्हों लाइफ शेर कर दो ते जे लाइफ वधिया लगिया लाइक कार लो गुर्विंदर पीटी दे चानल नो सब्सक्राइब कार लो जेड़े बच्चे ऑलनेन क्लासे लणा चाहूं दिया ओ भी अवेलेबल नी उपड़ी वट्सप दे नंबर पाया उते वट्सप दे मैसेभ कार लो डिस्ट्रिप्षयन दे लो नंबर पातने या उते वी तुसी मैसेज कार लेओ तो बहुत important चीजां भी तो सी लाइफ क्लासेश चे सेकश कार लियो आलने क्लासेश ची भी सेकसा करते हो जे तुसी वकैब दी वीडियो चाहने हो भी पंजाबी प्लस हिंदी दो मांदे बाचे प्रवाइड करीगे कि काफी बच्छा दा मैसेज आ जैंदा जे तुसी इंग्लिश दे मीनिंग लखते हो पंजाबी जनाड हिंदी करण करो ते मैं जरूरकन स्क्शन दासेओ दे गड़े बच्चे वो कैब दे मीनिंग्स चाहने या जड़े-बच्छे मंट येस दे होंगे क्मेंट सेक्शन चे उनन आ अकॉर्ण आप आप लाइव लाके आया करांगे सो मिलते हैं कल दे लाइव दिवाश थैंक यू सुमाज जी सास्री कल सराण